नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परीचित दोस्तु पस्थित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महतोपूर्ण जानकारियों को ले करके जिहां दोस्तों आज हम बात करेंगे कच्चा केला दिखने में जितना अच्छा होता है उतना ही खाने में भी दोस् तो आज हम बात करने वाले हैं कच्चे के ले के बारे में ज्यादा तर इसका स्तेमाल सबौजी और स्नेक्स के लिए किया जाता है दोस्तों केला कच्चा हो या पका तर सेषप के लिए बोखत ही फायदे मंद होता है दोस्तों इसमें मौजूद बोखत सारे विटामिन, मिनरल्स, फाइवर, ब्लर शुगर कंट्रोल करने के साथ ही कोलेस्टरोल और वजन कम करने में भी मददगार होते हैं दोस्तों जिहां दोस्तों केला स्टार्च का अच्छा शुरोत होता है रेजिस्टेंट स्टार्च एक अलग प्रकार का स्टार्च होता है दोस्तों जो शरीर के लिए एक जरूरी तत्व है यह शरीर की कई प्रकार की आंतरिक क्रियाओं को सुचारू रूप से संपन्न करने में अहम भ भी उचित मात्रा में रेजिस्टेंट स्टार्च की मात्रा डाइबीटिज अपच और गैस और दिल की बिमारियों के साथ ही कोलेस्ट्रोल लेवल को भी नियमत्रित करती है यह आपके हिल्थ के लिए बहुत ही जरूरी है दोस्तों इसके साथ ही यह फूट को जरूरी में बदलता है जो वजन कम करने में भी कारगर होता है दोस्तों इसके अधर बेनिफिटस दोस्तों वितामिन सी की उचित मात्रा Кстати मात्रा पोटेशिम का खाजाना तो यह सारे चेंज इस कच्चे के लिए में पाई जाते हैं कच्चे के लिए कब घुजन में उप्योग कर शरीर के लिए जरूरी विटामिन सी की कमी को पूरा किया जा सकता है दोस्तों शरीर को स्वस्थ रखने में विटामिन सी बहुत ही महत्पून भूमिका निभाता है दोस्तों विटामिन सी एंटी ऑक्सिडेंट के तौर पर काम करता है दोस्तों जो स्कीन इंफेक्शन से बच बंधित कई बीमारियों का खत्रा बना रहता है। tenían की अच्छे मातरह जिह हैं दोस्तों कच्चे केले में फार्याप्त मातरह होती है। एक कप उबले कच्चे केले में 3.6 ग्राम फार पाया जाता है जो पाचन क्रिया को दुरूस्त रखने में मददगार है। इसके साथ हैं ये डाइबिटेज और दिल की बिमारियों की संभावनाओं को भी कम करता है खाने में इसे शामिल करके जल्दी और आसानी से वजन कम किया जा सकता है दोस्तों शरीर को लगभग रोजाना 14% तक फाइवर मिले तो पेड़ से संबंधित कई प्रकार की समस्याएं दूर रहती हैं दोस्तों केला खाने से पर्याप्त मात्रा में फाइवर की पूर्ती हो जाती है दोस्तों पोटैशियम की खाजाना जिहां दोस्तों सभी हरी सबजीयां पोटैशियम का खाजाना होती है कच्चा केला भी उन минут Main से ही एक है ज्यादतर लोग अपनी देली डैट में पोटैशियम की उतनी मात्रा नहीं ले पाते जीतनी शरीर को जरूरत होती है दिन भर इसकी कमी को कुछ न कुछ खाकर भी पूरा कर पाना असंभव साही है इसके लिए जरूरी है कि पुटेशियम के भर पूर मात्रा वाले खादे पदार्थों का सिवन किया जाये दोस्तों केला खाकर इसकी कमी को पूरा किया जा सकता है इसकी पर्याप्त मात्रा शरीर में फ्लूड और इलेक्ट्रोलाइट के बैलेंस को सही रखती है दोस्तों साथ ही मुसल्स नर्वस सिस्टम भी इससे सही धंग से काम करते हैं दोस्तों विटामिन B6 का सुरोत जिहां दोस्तों विटामिन B6 की सबसे ज़्यादा मात्रा कच्चे केले में पाई जाती है ये पानी में सबसे आसानी से घुल जाने वाला विटामिन है दोस्तों तो कार्बो हाइटरेट, प्रोटीन और मेटाबलेजम के लिए जिम्मेदार केमिकल्स के बनाने के लिए बहुत ही जरूरी होता है दोस्तों मुटापे को कंट्रोल करने में भी कच्चा केला बहुत ही फायदे मंद होता है हीमोगलोबीन के बनने में भी सहायक होता है कच्चा केला जिससे सिल्स टिशूज और बाकी अंगों को जरूरी मात्रा में अक्सीजन की पूर्ती हो जाती है दोस्तों तो देखा दोस्तों आप सभी ने के हम आज जो और शदी यानि की कच्चे केले को लेकर के आये थे आप सभी के लिए या आप सभी के लिए बेहत लाबकारी साबित होता है दोस्तों तो अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछे कोवर महतुपूर जानकारियों को लेकर के तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों